जै हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आखिर इसी क्या वज़ा रही होगी कि भूपाल शहर को मद्यप्रदेश की राजधानी बनाया गया जब कि भूपाल शहर से बड़े-बड़े कई शहर मद्यप्रदेश में मुझूद थे जैसे ग्वालियर हो गया इंदर हो गया जबलपूर हो गया लेकिन इन शहर इन शहरों को छोड़कर भी मद्यप्रदेश की राजधानी को भूपाल को ही क्यूं बनाया गया अगर आप जानना स्बचिए विडियो को अंत तक जरूर बेखिए प्यूद यहाँ है कि जो भूपाल शहर के नवाब वो भुपाल शेहर को पाकिस्तान में मिलाना चाहते थे, क्योंकि उस नवाब के पाकिस्तान से काफी अच्छे संबन्ध थे, और ये जो उस टायम के नवाब थे, गद्दार नवाब के नाम से भी जाते हैं अब जो अपने राज्य को पाकिस्तान जेसी जगह में मिलाना चाहेगा उसे गद्दार नवाब ही करें भारत देश का कुई राज्य पाकिस्तान में ना मिल पाए इसलिए पंडिक जवाहरला नहरू और सरदार पटेल जी ने यहां निर्णे लिया कि भुपाल को अधिप्रदेश की राजधनी बना दिया क्योंकि अगर वह ऐसा नहीं करते तो जो भुपाल के गद्दार नवाब थे वो पाकिस्तान में मिल जाते हैं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर कीजिएगा वीडियो